डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे Birds And Their Beaks. ये चैप्टर फोर है क्लास थ्री का science candid new trend in science, ठीक है, न्यू पब्लिकेशन का। और इससे ये new education policy पे बेस्ड है और जिनके स्कूल में ये बुक चलते हैं वो ऑब्वियस मेरे वीडियो को देख सकते हैं, ठीक है, और उनको अच्छे से समझ में आएगा। चैप्टर थ्री तक अपलोड किया हुआ है, प्लेलिस्ट में बनाकर दे देंगे, आप देख लेंगे वहाँ से वन टू थ्री और ये चैप्टर फोर चल रहा है, ठीक है, ये यानी कि आपका एस ए वन का ये सारा है, ठीक है। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि देखो बर्ड्स जो होते हैं, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बर्ड्स जो होते हैं, बर्ड्स जो होते हैं ब्यूटीफुल क्रिएचर्स होते हैं और प्लांट्स और एनिमल्स की बात करें तो उससे जस्ट डिफरेंट होते हैं बर्ड्स, होते हैं ना, ठीक है। और ये ऐसे एनिमल्स हैं जिनके पास फीदर्स होते हैं, ठीक है, जिनके पास पंख्स होते हैं। लगभग इनका 8600 स्पीसीज हैं बर्ड्स की, मतलब कि कैसे एनिमल्स में लायन है, टाइगर है, जिराफ है, काउ है, बफेलो है, ये सब अलग-अलग एनिमल्स हैं, है ना। उसी तरह से बर्ड्स के भी अलग-अलग बहुत सारे टाइप्स के बर्ड्स होते हैं। आप अपने अगल-बगल भी देख सकते हो, आपका जैसे कि पैरोट हो गया, ठीक है, फिर बर्ड्स हो गए, पीकॉक हो गए, ये सब सब अलग-अलग प्रजाति है ना बर्ड्स के। और उनका हम लोग बिक्स के बारे में पढ़ेंगे। बिक्स मतलब चोंच होता है, ठीक है, जिससे वो खाना खाती है, और इनका अलग-अलग यूजेस होते हैं। देखो यहाँ पे दो बर्ड्स आपके सामने दिख रहे हैं, इनके पास फीदर्स होते हैं, ये उड़ते हैं, इनका फीचर्स अलग होता है जस्ट एनिमल्स से, एनिमल्स उड़ नहीं पाते हैं ना। अब देखो birds have a light body. Birds का जो बॉडी होता है ना, जैसे जो शरीर होता है उनका जो होता है लाइट होता है, लाइट मतलब हल्का होता है, भारी नहीं होता, भारी होगा तो कैसे उड़ पाएगा, ठीक है। They have a well formed wings attach to their body with the help of strong muscles. उनके पास एकदम अच्छा सा बना हुआ एक विंग्स होता है, विंग्स मतलब पंख होता है, ठीक है, जिससे क्या कर, जो इसके बॉडी के मसल से अटैच रहता है, ठीक है, एकदम स्ट्रॉन्गली अटैच रहता है, स्ट्रॉन्ग मसल से अटैच रहता है, ताकि इनको अपना फ्लैप करने में, फड़फड़ाने में किसी तरह कोई दिक्कत ना हो। बर्ड्स जो क्या करती है कि अपना विंग्स को फ्लैप करती है दोनों डायरेक्शन में, ठीक है, दोनों डायरेक्शन मतलब कि अपवर्ड और डाउनवर्ड डायरेक्शन, मतलब कि ऊपर की ओर और नीचे की ओर, ऊपर और नीचे की ओर। इस तरीक़ा से आप देखोगे बर्ड्स को उड़ते समय तो इस तरीक़ा से वो ऊपर नीचे ऊपर नीचे करके अपना पंख को फड़फड़ाती है, तो फिर वो क्या होता है कि उड़ पाती है, ठीक है, ऊपर डायरेक्शन में। The upward movements of wings is known as the up stroke. अब देखो जो विंग्स का, जो पंख का, जो पंख होता है इन लोग का, ये वाला, वो अपवर्ड मूवमेंट में होता है, जैसे कि ऊपर की ओर होता है, ठीक है, तो इसको हम लोग अप स्ट्रोक बोलेंगे, ठीक है, इसको क्या बोलेंगे, अप स्ट्रोक। और जब इनका फीदर्स नीचे की ओर होता है, डाउन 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 रहता है, तो उस मूवमेंट को, विंग्स का उस मूवमेंट को हम लोग डाउन स्ट्रोक बोलेंगे, ठीक है, दोनों क्लियर हो गया। अब बेसिकली हम लोग फीदर्स के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। फीदर्स क्या होता है, पंख होते हैं फीदर्स। जो उनका बॉडी होता है ना, बर्ड्स का बॉडी, वो बिल्कुल फीदर से ढका हुआ रहता है, हमारे स्किन से ढका हुआ रहता है हमारा बॉडी, ठीक है। एनिमल्स का भी स्किन और फर से ढका हुआ रहता है, लेकिन इनका जो बॉडी होता है बिल्कुल feather पंख से ढका हुआ रहता है, इस तरह का पंख से ना। आप देखोगे जब इनका बर्ड्स का जब पंख टूटता है तो कुछ इस तरीक़ा से आपको देखने को मिलता है, ठीक है। तो इससे पूरा उनका बॉडी ढका हुआ रहता है। Each birds has a different kinds of feather, और हर एक बर्ड्स के पास अलग अलग तरह का फीदर्स होते हैं। चिड़िया के पास देखोगे अलग फीदर्स आपको देखने को मिलेगा, वाइट कलर का। आप पैरोट्स के पास देखोगे अलग feather देखने को मिलेगा, पीजन का अलग फीदर्स रहेगा, तो सबका अलग अलग फीदर्स आपको देखने को मिलेगा। फर्स्ट पॉइंट है, अब फीदर्स का टाइप्स को हम लोग पढ़ेंगे। देखो बॉडी फीदर्स एक होते हैं और एक हमारा डाउन फीदर्स होते हैं, और भी है हम पढ़ेंगे अभी। Feathers which are small and and of the different colours cover the body of birds are known as the body feathers, ठीक है। बॉडी फीदर्स हम लोग किसको बोलेंगे? देखो feather जो छोटे होते हैं, ठीक है, ऐसा पंख जो छोटा होता है और अलग-अलग कलर्स के होते हैं और उनका बर्ड्स का बॉडीज़ को क्या करता है, कवर करके रखता है, इसको हम लोग बॉडी feather बोलेंगे। मतलब ये बॉडी को कवर करके रखता है, छोटा होता है और अलग-अलग कलर को देख कलर में देखने को मिलेगा, वो हमारा क्या होता है, बॉडी फीदर्स होता है। डाउन फीदर्स क्या है हमारा, down feathers are fluffy and soft. Down feather क्या होते हैं कि फ्लफी होते हैं, मतलब नीचे टाइप का फीदर्स होता है, मतलब कि उसको आप टच करोगे तो एकदम सॉफ्ट छुआएगा, फ्लफी होगा, मतलब कि गद्दे डार्ट टाइप जो बोलते हैं ना, उस तरीक़ा से होगा। और वो क्या होता है कि बर्ड्स को वार्म करता है, वार्म मतलब कि गर्म करके ठंड के दिनों में उसको बचा कर रखता है, उसका बर्ड्स को बॉडी को वार्म करके रखता है। आ गई बात समझ में। नेक्स्ट है फ्लाइट फीदर्स। फ्लाइट फीदर्स हमारा तीन तरह का फीदर्स को देखें। हमारा फर्स्ट फीदर्स था क्या, body feather, second down feather और थर्ड हमारा फ्लाइट feather. ये फ्लाइट feather क्या होता है, ले इसको पढ़ लेते हैं। जो चीज़ अगर आपको नहीं समझ में आ रहा होगा एक बार वीडियो को पीछे करके फिर से उसको देख लीजिएगा, समझ में आ जाएगा, ठीक है। फ्लाइट फीदर्स क्या होते हैं, ये लॉन्ग होता है, ठीक है, और ज़्यादातर ये विंग्स में पाया जाता है, जो उनका पंख होता है ना, जिससे उन लोग उड़ती है, ठीक है, उसमें पाया जाता है फ्लाइट feather, क्योंकि फ्लाइट मतलब उड़ना होता है, इसलिए ऐसा बोला गया है। और ये बेसिकली कहाँ पे होता है, उनका पंख में, विंग्स में देखने को मिलेगा फ्लाइट feather. ये क्या करता है, मदद करता है उन लोग को उड़ने में, ओके, इसीलिए इसका क्या नाम पड़ा है, फ्लाइट feather. अब देखो all birds can not flight. देखो जितने भी बर्ड्स होते हैं ना, सभी बर्ड्स को हम लोग देखते हैं क्या होता है कि उड़ उड़ पाते हैं, लेकिन सभी बर्ड्स लगभग कुछ कुछ ऐसे बर्ड्स हैं जो कि नहीं उड़ पाते हैं। मतलब अर्थ पे ऐसे कुछ बर्ड्स हैं जो उड़ ही नहीं पाते, उनका बर्ड्स तो नाम पड़ा है लेकिन वो उड़ नहीं पाते। जैसे कि एक ओस्ट्रिच हो गया, पेंगुइन हो गया हमारे, ये दो ऐसे हैं जो उड़ नहीं पाते हैं, क्योंकि इन लोग का जो बॉडी है ना, इसका बॉडी जो देखोगे बहुत हैवी रहता है, इसके कारण ये नहीं उड़ पाते। अब बर्ड्स के टाइप हैं यहाँ पे बाबू, देखो एक्वेटिक बर्ड्स। एक्वेटिक मतलब आप लोग समझते हो, एक्वेटिक मतलब ऐसे चीज़ों को बोलते हैं जो पानी में रहते हैं, ठीक है, उनको हम लोग एक्वेटिक बोलते हैं, ठीक है। तो एक्वेटिक बर्ड्स के बारे में पढ़ेंगे, मतलब ऐसे बर्ड्स जो पानी में आपको देखने को मिलेगा। जैसे कुछ बर्ड्स होते हैं कि पानी में तैर सकते हैं, ठीक है, कुछ बर्ड्स ऐसे होते हैं कि जो कि पानी में ईजिली स्विम कर पाते हैं। जैसे कि ऐसे बर्ड्स को हम लोग क्या बोलते हैं, एक्वेटिक बर्ड्स बोलते हैं, ज़्यादातर पानी में रहना पसंद करते हैं, ठीक है। जैसे डक को आप देख लोगे पानी में रहता है, क्रेन भी आपको देखने को पानी में ही मिलेगा, स्वैन भी आपको देखने को पानी में ही मिलेगा, ठीक है। तो ऐसे बर्ड्स को हम लोग क्या बोलते हैं, एक्वेटिक बर्ड्स बोलते हैं। क्लियर हो गया। नेक्स्ट है फीचर्स ऑफ एक्वेटिक बर्ड्स। अब ये जो एक्वेटिक बर्ड्स हैं जो पानी में रहने वाला, आखिर उनका बॉडी में कैसा बनाया हुआ रहता है ताकि वो पानी में तैर भी सकते हैं, आराम से रहने में भी उनको किसी तरह कोई प्रॉब्लम नहीं होते, डूबते भी नहीं है। तो आखिर उनमें क्या खास फीचर्स हैं कि वो पानी में रह पाते हैं। अब कैसे होते हैं, मछली जो होती है, मछली पानी में, उसको एक्वेटिक एनिमल्स क्यों बोला गया, क्योंकि ये पानी में ही सांस ले सकती है। तो इनका बॉडी में लंग्स के जगह पे गिल्स लगा हुआ है, उससे वो पानी से ही ऑक्सीजन को मिल जाता है। लेकिन हम लोग डूबेंगे तो हम लोग सांस नहीं ले पाएंगे पानी में, तो उनका उस टाइप से बॉडी बनाया हुआ है ताकि वो पानी में एडजस्ट कर ले। तो इसमें भी हम लोग देखेंगे कि ये पानी में कैसे तैर पाती है जो बर्ड्स हैं एक्वेटिक, ठीक है। Oil glands which keep their feathers waterproof. अब देखो इनका जो बॉडी है ना, ऑयल ग्लैंड्स होते हैं। ऑयल ग्लैंड्स मतलब कि इनका जो फीदर्स है, पंख जो होता है, मतलब कि हल्का ये आपको ऑयली टाइप देखने को मिलेगा, मतलब लगेगा कि उसका छुओगे तो आपका हाथ में लगेगा कि तेल तेल टाइप हो गया। तो इससे क्या होता है ना कि बर्ड्स का जो फीदर्स हैं वो ये वाटर प्रूफ रखता है, मतलब कि उसमें पानी आ, मतलब भीगने नहीं देता है उनका फीदर्स को पानी में। कैसे होता है, बहुत सारे बर्ड्स को हम लोग पानी में डुबाते हैं तो पूरा बर्ड्स का फीदर्स पूरी तरह से भीग जाता है और पूरा गीला हो जाता है। लेकिन इनका बर्ड्स का ये सब का जो है ना, डक ये सब का ये ये ऑयल ग्लैंड्स रहते हैं, तेल टाइप रहेगा। और तेल टाइप कोई भी चीज़ को आप देखना, घर में भी आप ये चीज़ करके देख सकते हो, कोई पंख लेना, उसमें ऑयल लगा के आप पानी में डालना, वो भींगेगा नहीं जल्दी, ठीक है। तो इसी टाइप से इनका होता है जिसके कारण ये भींगता नहीं है। तो एक ये फीचर्स हो गया जिससे आराम से ये गीला नहीं होते हैं। दूसरा है they have a web feet, इनका जो फीट होगा ना पैर, वो चौड़ा होता है, देखो इस तरीक़ा से रहता है। और भी ये आप देखोगे मुर्गी वगैरह का तो इस तरीक़ा से रहता है, बीच में कहीं कुछ नहीं गैपिंग, इसका बीच में देखो ऐसे किया हुआ है। इससे क्या होगा कि जब इन लोग पानी में जाएंगे तो इससे पानी को कट कर सकते हैं यहाँ से, ठीक है, ताकि ये आगे स्विम कर सके ईजिली। आगे बात समझ में। Birds help in a dispersal of seeds. Birds क्या करता है कि सीड्स को, जो भी दाना वगैरह होगा उसको इस डिस्पर्सल करने का काम करता है। अब जैसे कैसे बता रहे हैं, जैसे कि आप अपने घर पे ऊपर छत्ता पे कभी-कभी क्या होता है, कुछ आप सूखने के लिए डालते हो दाना वगैरह, गेहूं हो गया, तो क्या होती है बर्ड्स उसको आकर खाने लगता है। अब खाने के बाद क्या होता है कि या कोई भी और आप दाना वगैरह डालो, कोई भी दाना वगैरह उन लोग ले लेती है। अब वो मुंह में लेने के बाद कहीं दूसरा जगह जाएगी और कहीं दूसरा जगह जाकर वो कुछ कुछ दाना है कि उसके मुंह से गिर जाता है, गिरने के बाद वहाँ पे भी प्लांट्स होना स्टार्ट हो जाता है। तो ये सीड्स का डिस्पर्सल होता है, जिसके कारण क्या होता है कि हमारा जो इकोसिस्टम है वो अच्छे से फंक्शन करता है। इकोसिस्टम मतलब जिसमें हम लोग रह रहे हैं, जहाँ पे पेड़ पौधा सभी तरह का चीज़ है, उसको हम लोग इकोसिस्टम बोलते हैं।
ठीक है। अब इकोसिस्टम हमारा सभी चीज़ों से मेंटेन है, हम लोग भी उसमें आ जाते हैं, एनिमल्स हो गया, बर्ड्स हो गया, ये सब सब आपस में मेंटेन करके रखे हुए हैं, ठीक है ना। तो डिस्पर्सल मतलब कि एक जगह से दूसरे जगह से, जंगल में कैसे होता है, कोई तो वहाँ पे किसी तरह का प्लांटेशन करने तो नहीं जाता है लोग, प्लांट फिर भी वहाँ पे प्लांट हो जाते हैं, ऑटोमेटिक प्लांट हमेशा होते रहते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि बर्ड्स मान के चलो यहाँ पे कुछ मैंगो खाने लगी, ठीक है, और मैंगो खाते खाते क्या होता है कि उसका जो सीड्स है दूसरा जगह जाकर गिरा दी, तो फिर वहाँ पे भी पेड़ होना स्टार्ट हो जाएगा। तो यही इसी को हम लोग डिस्पर्सल बोलते हैं, एक जगह से दूसरे जगह ले जाना उसको हम लोग डिस्पर्सल बोलते हैं। जैसे कि ये वाला आप एग्जांपल यहाँ पे देख लो, ये पैरोट है, ये पैरोट यहाँ से खा रही है। अब इसमें से क्या होगा कि सीड्स निकलेगा, इसका मुंह में जाएगा, फिर दूसरा जगह जाकर ये कहीं दूसरा जगह उड़ेगी, वहाँ पे जाकर बैठेगी। अब इसका मुँह से बाई चांस एक आध दो सीड्स नीचे गिर गया तो उस ज़मीन में चला गया। अब वहीं पर जाने के बाद क्या होगा, वहाँ से फिर प्लांट्स होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। Birds eats fruits and scatter the seed. Birds क्या करती है, फ्रूट्स को खाती है और उसका सीड्स को क्या करती है, चारों तरफ छितरा देती है और वहाँ पे नया प्लांट्स ग्रो करना स्टार्ट करता है। बेसिकली जिस चीज़ का बारे में हमको पढ़ना तो उसी चीज़ के बारे में अब यहाँ पे हम लोग पढ़ने वाले बिक्स ऑफ बर्ड्स, जो हमारा चैप्टर का नाम था। मतलब बिक्स मतलब क्या होता है कि ये जो इसका जो ये जो चोंच होता है ना, ये वाला, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, बिक्स बोलते हैं, ठीक है। अब इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। हम लोग जानते हैं कि हम हम लोग के पास क्या है, माउथ है जिससे हम लोग खाना खाते हैं। तो बर्ड्स के पास भी बिक्स होते हैं उन माउथ के जगह पे, ठीक है। बिक्स क्या करता है, इस तरीक़ा से इन लोग को डिज़ाइन किया गया है बर्ड्स का बिक्स को ना, ताकि वो फूड को खा सके ईजिली, ठीक है। Thus the shape of the beak vary from bird to bird. इसीलिए जो शेप होता है ना बर्ड्स का, जैसे कि आप देखेंगे ये वाला जो हम आपको बताए थे, इसमें क्या है कि छोटा है, हार्ड है और पॉइंटेड बिक्स है। देखो इसमें ये दोनों का ऐसा बिक्स होता है, जो छोटा भी होते हैं और हार्ड भी होते हैं और पॉइंटेड भी होते हैं। अब यहाँ पे हम लोग देखें कर्व्ड बीक के बारे में कि किनका बीक जो होता है कर्व्ड होता है, थोड़ा सा मुड़ा मुड़ा टाइप होता है। तो ये देखो पूरा मुड़ा हुआ टाइप होता है, ये पैरोट्स का ऐसा बिक्स होता है, ठीक है। पाराकीट हो गया, बर्ड्स लाइक एक पाराकीट्स, एक बर्ड्स होते हैं पाराकीट्स, उनका बिक्स जो होता है कर्व्ड होता है। और ये कर्व्स क्या करता है कि जैसे कि नट्स वगैरह, कोई आपका नट्स हो गया, ठीक है ना, या हार्ड फ्रूट्स हो गए, ऐसा फ्रूट जो हार्ड होता है बिल्कुल, जो ईज़िली नहीं टूटता है, तो वो सब खाने के लिए ये कर्व बीक का इन लोग यूज़ करके क्या करते हैं, हार्ड बुक्स को, फ्रूट्स को भी ये क्रैक करके वो खा लेते हैं। और ये भी ये it also help a parakeet to climb, और ये क्या करता है कि कहीं चढ़ने के लिए भी इसको मदद करता है कर्व बीक के कारण, ठीक है। नेक्स्ट है स्ट्रॉन्ग, शार्प और हुक्ड बीक, मतलब कि स्ट्रॉन्ग होता है, पूरा नुकीला होता है, और इनका बीक जो होता है हुक होता है। हुक मतलब कि हुक टाइप ऐसा निकला हुआ रहेगा, ठीक है, इस तरीका से, इसीलिए इसका हुक्ड नाम पड़ा। और ऐसा किसका किसका होता है, जैसे ईगल्स हो गया, वल्चर हो गया, काइट्स हो गए, आउल्स हो गए, हाउस हो गया, इनका बीक स्ट्रॉन्ग होता है, शार्प होता है, हुक्ड होता है।
ठीक है। इस ऐसा इसलिए दिया गया है क्योंकि इन लोग फ्लैश ईटिंग एनिमल्स हैं, फ्लैश ईटिंग बर्ड्स हैं, सॉरी, ठीक है। फ्लैश मतलब कि किसी दूसरे का मांस खाना, मार कर उसको खाते हैं, ठीक है। तो ऐसे ही एनिमल्स को हम लोग फ्लैश ईटिंग बोलते हैं, ठीक है ना। तो इसलिए ऐसा बिक्स देता है ताकि इन लोग जब इसको चीड़ फाड़ करे, चीड़ फाड़ करे तो उसको टीयरिंग करने में मदद करता है, चीड़ फाड़ करने में मदद करता है, ठीक है। छोटे छोटे बर्ड्स को इन लोग मार कर खाती है, ओके। देखो इसलिए इनका सब बिक्स को देखो, सभी एनिमल्स का सबका हल्का यहाँ पे नुकीला टाइप ऐसे निकला हुआ होगा, ओके। नेक्स्ट है हमारा broad and flat beak. Broad मतलब चौड़ा होता है और बिल्कुल फ्लैट होता है, मतलब कि सीधा इस तरीका से आपको देखने को मिलेगा, दिख रहा है ना यहाँ पे। ऐसा बर्ड्स जैसे कि डक को आप देखोगे कि इस तरीका से बिक्स होता है इनका। ऐसे बिक्स क्या करते हैं कि उनको आ, किसी भी जैसे मड वगैरह हो गया, ठीक है, वहाँ से ओम्स को फाइंड करना, मतलब कि छोटे मोटे जो कीड़े मकोड़े होते हैं ना, जैसे कि अर्थवॉर्म हो गया ये सब, तो उनको खाने में इसको मदद करता है। जैसे कि कादो वगैरह है, वहीं कहीं पे मान लीजिए मिट्टी वगैरह है, उसको उसमें ये क्या है कि उसी में ओम्स है, ठीक है, उसमें इंसेक्ट्स है, अब उसको इंसेक्ट को ले लिया तो उसके साथ साथ क्या आया, गंदगी भी आ गया, मिट्टी वगैरह भी आ गया। तो इससे क्या होता है कि मिट्टी इधर से सब निकल जाता है, ठीक है, और ईज़िली उन लोग खा पाते हैं। ब्रॉड फीट के, ब्रॉड बिक्स के कारण क्या है कि इन लोग वैसा वैसा एनिमल्स को ईजिली मार, ईजिली उन लोग निकाल कर उससे खा लेते हैं ब्रोड्स के कारण, है ना। अब देखो नेक्स्ट है स्ट्रॉन्ग चीजल शेप्ड बिक। इनका जो बिक्स होता है बिल्कुल एकदम स्ट्रॉन्ग होता है और चीजल शेप्ड रहता है। चीजल शेप्ड कहने का मतलब कि थोड़ा सा नुकीला टाइप देखने को मिलेगा, और ऐसा ताकि ये किसी भी कहीं पे भी ईजिली लकड़ी वगैरह हो, वुड हो, उसमें आराम से होल कर सके, ठीक है, चीजल शेप्ड के कारण। जैसे कि वुड पिकर, ये आपका वुड पिकर बर्ड्स का नाम है। इनका स्ट्रॉन्ग और चीजल शेप्ड बिक्स होता है। ये क्या मदद करता है कि कोई भी ट्री वगैरह, ट्री का ट्रंक जो होता है हमारा, जिसको हम लोग स्टेम बोलते हैं, जब बड़ा हो जाता है उसको ट्रंक बोला जाता है, उसमें क्या करता है, होल करता है। होल करके क्या करता है, या तो अपने लिए नेस्ट बना लेता है, रहने के लिए जगह बना लेता है, या तो उसमें से इंसेक्ट भी निकाल लेता है खाने होने के लिए, जैसे कि पेड़ वगैरह में इंसेक्ट होते हैं ना, तो ये चीजल शेप्ड के कारण क्या है कि वहाँ से इंसेक्ट को ढूंढ लेता है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका ब्रॉड एंड शॉर्ट बिक। इनका ब्रॉड जो बिक्स होता है एकदम शॉर्ट्स होता है, लेकिन चौड़ा भी होते हैं। जैसे कि स्वेलो हो गया, इनका आपको देखोगे तो इनका बिक्स ब्रॉड होगा, शॉर्ट्स होगा। इस बिक्स में क्या होता है, स्टिकी रहता है, अंदर में जाओगे ना तो चिपचिपा टाइप रहता है। ऐसा इसलिए क्योंकि ये थोड़ा सा अलग है फीडिंग वे में, मतलब फीडिंग जब और भी खाना वाना खाने वाला जो सिस्टम है ना और बर्ड्स का, उससे थोड़ा सा डिफरेंट आपको देखने को मिलेगा।
ये इसलिए ये क्या करते कि हवा में जब जब ये उड़ती है ना तो उड़ने टाइम क्या होता है कि ये अपना मुंह को खुला रखती है, अपना बिक्स को ऐसे ओपन करके उड़ती है, ठीक है। और उड़ने के कारण क्या है कि हम बोले ना कि इसका बिक्स के अंदर चिपचिपा टाइप गम टाइप रहता है, और जब ये हवा में उड़ती इधर उधर उड़ती है तो जो हवा में इंसेक्ट्स वगैरह उड़ते रहते हैं, कीड़े मकोड़े जो हवा में उड़ते रहते हैं, वो क्या होता है कि इनका बिक्स के अंदर जाता है और चिपक जाता है और उसको ये खा लेती है। तो इस तरीक़ा से ऐसे इसीलिए ऐसा बिक्स बनाया गया ताकि ये ईज़िली इंसेक्ट को खा पाए, ठीक है। अब देखो ब्रॉड है, लॉन्ग है और पॉइंटेड, इनका चौड़ा भी है बिक्स और लंबा भी है और प्लस में पॉइंटेड भी है, आगे नुकीला भी है। देखो जैसे किंग फिशर हो गया, स्टॉक्स हो गया, इनका बिक्स इस तरीक़ा से होता है, ब्रॉड, लॉन्ग और पॉइंटेड। ऐसा इसलिए क्योंकि ये फिश कैच कैच करती है, मतलब इतना चौड़ा नहीं रहेगा तो तालाब वगैरह में जो पानी नीचे तक रहता है तो ये क्या करते हैं कि फिश इसको दिखा तो ईजिली वहाँ पे ये कैच करके रिवर पॉन्ड से ये खा लेती है, ठीक है। तो इस चैप्टर को हम लोग पूरा कंप्लीट कर लिए। अगर आपको किसी भी तरह का और कोई भी चैप्टर में डाउट है तो आप कमेंट करके बताएंगे, ठीक है। Bye, take care.